स्टूडेंट, लाख की चूड़ियाँ आपका चैप्टर है, जिसके लेखक है कामतानाथ जी। लेखक कह रहे हैं कि सारे गांव में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था, क्योंकि वह मुझे सुंदर सुंदर लाख की गोलियां बनाकर देता था। मुझे अपने मामा के गांव जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लौटता तो मेरे पास ढेर सारी गोलियां होती, रंग बिरंगी गोलियां जो किसी भी बच्चे का मन मोह लेती। वो अपने मामा के गांव जाते थे तो उन्हें बदलू ही सबसे अच्छा आदमी वहाँ का लगता था। वैसे तो मेरे मामा के गांव का होने के कारण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था, लेकिन जब सारे गांव के बच्चे उन्हें बदलू काका कहते तो मैं भी उन्हें बदलू काका कहकर ही पुकारता था। बदलू का मकान कुछ ऊंचे पर बना था। मकान के सामने एक बड़ा सा सहन था, यानी चौक था, जिसमें एक पुराना नीम का वृक्ष लगा था। उसी के नीचे बैठकर बदलू अपना काम किया करता था। बगल में भट्टी दहकती रहती थी, जिस पर वह लाख को पिघला लिया करता था। सामने एक लकड़ी की चौखट रहती थी, जिस पर वह लाख के मुलायम होने पर उसे सलाख के समान पतला करके चूड़ी का आकार दे दिया करता था। पास में चार छह विभिन्न प्रकार की बेलन नुमा मुंगेरियां रखी रहती, जो आगे से कुछ पतली और कुछ पीछे से मोटी होती थी। लाख की चूड़ी का आकार देखकर वह उन्हें मुंगेरियों पर चढ़ाकर गोल और चिकना बनाता रहता और तब एक एक कर पूरे हाथ की चूड़ियां बना चुकने के पश्चात वह उन पर रंग करता। बदलू यह कार्य सदा ही एक मचिए यानी चारपाई पर बैठकर किया करता था, जो बहुत ही पुरानी थी। बगल में ही उसका हुक्का रखा रहता, जिस पर वह बीच बीच में पीता रहता था। गांव में दोपहर का समय अधिकतर बदलू के पास बीतता। वह मुझे लल्ला कह कहा करता था और मेरे पहुंचते ही मेरे लिए भी तुरंत एक चारपाई मंगा दिया करता था। मैं घंटों बैठे बैठे इस प्रकार चूड़ियाँ बनाते देखता रहता। लगभग रोज ही वह चार छह जोड़े चूड़ियाँ बनाता।